हलो फ्रेंट्स वेलकम टू इस प्रेंटिंग बच्चों से कैसा विहावार करना चाहिए यह अधिकतर महबापों को पता नहीं होता ऐसे में समस्यां उत्पन होना विहावारिक है आज इस वीडियो के माद्यम से हम आपको बताएंगे कि बच्चों कोई साथ आपको कैसा वैवार करना चाहिए एक कहावत तो आपने सुनी होगी कि जैसा बीच बोगे वैसा ही पलपाओगे यह पेरेंटिंग में बिलकुल यथार्ट सिथ होती है सबसे पहले बच्चे का नाम रखते समय इस बात का ख्याल रखें कि वह नाम अर्थवान हो और उसका अर्थ बेहद सार्थक हो बच्चों में यह आदर डालेंगी वह रोते हुए ना उठें कभी भी बच्चे को डरा कर या किसी चीज के भय दिखा कर कोई काम ना कराएं ऐसा करने से वह दिशाहीन हो जाएंगे बच्चों के सामने या बच्चों को कभी भी गाली ना दें इसके अलावा अश्लील चुटकले या ऐसी बातें ना करें जो बच्चों के लिए काफी गलत हो अगर आप चाहते हैं कि आपके बच्चे आपका सम्मान करें तो आप उन्हें जादा बोलने से बचाएं क्योंकि ऐसा करने से वह आप से बहस करने लग जाएंगे बच्चों से हमेशा तुम या आप कहकर ही बात करें ऐसा करने से वह सब भ्यवाशाशी केंगे और आप जैसा बोलेंगे बच्चा उसी का अनुसरर करेगा रोज आप अपने बच्चे के साथ आदा घंटा बिताएं और उसकी बातों को ध्यान से सुनें बच्चों के सामने किसी भी अन्य धर्म की निंदा या मजाक ना बनाएं क्योंकि ऐसा करने से वह भी ऐसा ही वेवार सीखेंगे बच्चों को शूर से ही पढ़ने की आदत डालें किताबे इंसान को बहुत कुछ सिखाती हैं ऐसे में आदत आपके बच्चे को आदर्श्वान मनाने में मदद करेगी बच्चों को कभी भी डरावनी कहानिया न सुनाएं नहीं किसी के सामने अपमानित करें ऐसा करने से बच्चा ही इन भावना से ग्रस्त हो जाता है हम आशा करते हैं जानकारी आपके लिए ग्यानवर तक सिद्ध हुई होगी और आप इसे अपने मित्रों के साथ आवश्य शेयर करेंगे दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले बेल बेटन को जोड़ी कुपाए धर्यवाद